हेलो बच्चों, स्वागत करते हैं हम अपनी चैनल एचपी में। और आप सबको बता दें, ये practice mock test paper first है, जहां पर हम सभी लोग कुछ केमिस्ट्री के पीवाईक्यू देख रहे हैं। ये पीवाईक्यू आपके जेई और नीट 2025 में जो एग्ज़ाम कंडक्ट होगा उसके लिए आपके लिए होगा। ये प्रैक्टिस मॉक टेस्ट है। आप इनका मैं आपको सॉल्यूशन करता हूँ या सॉल्यूशन दे रहा हूँ, इनको आप समझें और लगाने का प्रयास करें। ठीक है, चलिए यहाँ बात है wood spirit is known as, wood spirit is known as ethanol, propanol, methanol and none of these. कि इनमें से कोई नहीं है। वुड स्पिरिट हम वुड स्पिरिट के नाम से किसको जानते हैं, इस बारे में क्वेश्चन ने आपसे पूछा है। तो आप अच्छे से जानते हैं वुड स्पिरिट हमारी मेथेनॉल होती है, क्योंकि अल्कोहल टू टाइप्स है, एक एथेनॉल एंड मेथेनॉल, जिनमें से एथेनॉल तो एक समझ लीजिए जिसको हर पर्सन पीता भी है, और मेथेनॉल को पीना हानिकारक होता है सेहत के लिए। तो वुड स्पिरिट होता क्या है, किस नाम से जाना जाता है, मेथेनॉल नाम से जाना जाता है। ठीक है, आइए आगे देखें तो which of the following hormones cation contains iodine, मतलब आयोडीन कौन सा हार्मोन कंटेन करता है? Testosterone, thyroxine, adrenaline and insulin. तो वो ये तो छोड़िए, एड्रिनल आप जानते हैं किडनी पर एक टोपीनुमा संरचना होती है, स्ट्रक्चर, वो एड्रिनल होती है। इसको हम फाइटर हार्मोन्स भी कहते हैं एड्रिनल को। और इंसुलिन हार्मोन जो है आपका, ये डायबिटीज वाला सिस्टम होता है इसमें, ये केवल थायरॉक्सिन ही है जो आयोडीन कंटेंट करता है। ठीक है, अर्थात सी ऑप्शन आउट होगा। चलिए थर्ड नंबर पर आइए, ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत अच्छा है।
जहां आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेंगी। पहली बात यहाँ लिखा which of the following order is incorrect, मतलब कौन सा इनकरेक्ट है इनमें से। ए इनकरेक्ट है कि बी है कि सी है कि डी। इनकरेक्ट मतलब सही नहीं है। ध्यान से समझना कि सही कौन सा नहीं है, ठीक है, सही कौन सा नहीं है इसके बारे में हमें पता लगाना है। तो देखो A L C L three, M G C L two, N A C L, polarising power, ध्यान से सुनना, सही कौन नहीं है। देखो पोलराइजिंग पावर जो होती है वो कैटायन पर डिपेंड करती है। कैटायन पर क्या करती है? डिपेंड। जिस पर कैटायन ज़्यादा उसकी पोलराइज, पोलराइजिंग पावर ज़्यादा। मैंने कहा पोलराइजिंग पावर जो है वो कैटायन पर डिपेंड करती है। किस पर डिपेंड करती है? कैटायन पर। इसका मतलब है कि जिस पर कैटायन ज़्यादा, मतलब मैक्सिमम कैटायन जिस पर ज़्यादा होंगे, समझ जाना पोलराइजिंग पावर उसकी सबसे ज़्यादा है। जैसे A L C L three में ए एल पर कैटायन होंगे प्लस तीन, M G C L two में plus two, N A C L में प्लस वन, कैटायन ही होगा। तो सबसे अधिक polarising L C L three में होगा, सही बता रहा है। M G C L two में सही बता रहा है, एन ए सी एल में सही बता रहा है। मतलब ए तो राइट है, करेक्ट है बिल्कुल। ये पोलराइजिंग पावर कैटायन पर डिपेंड करती है, जिस पर पॉजिटिव चार्ज जितना ज़्यादा होगा पोलराइजिंग पावर ज़्यादा होगी। फर्स्ट कंप्लीट हो गया, ये सही हो गया। ये तो करेक्ट है, ये करेक्ट है तो हमें करेक्ट नहीं चाहिए, इनकरेक्ट चाहिए, अर्थात इसे गलत मानेंगे हम तो। दूसरी बात, सी ओ, सी ओ टू और सी ओ थ्री दो माइनस, बॉन्ड लेंथ। आपको पता है, अलग कर थोड़ा सा, सपोज that आपको पता है जो बॉन्ड लेंथ होती है, ऐसा मान लीजिए, ऐसा शॉर्ट में लिखता हूँ मैं, बी एल इस पर परंतु one by sorry one by bond order, ठीक है, ये ध्यान देना, बॉन्ड लेंथ इस पर मतलब बॉन्ड ऑर्डर। यहाँ क्या पूछा बॉन्ड लेंथ, मतलब बॉन्ड लेंथ यदि अधिक है तो बॉन्ड ऑर्डर क्या हो जाएगी, कम। और यहाँ क्या C O, C O two, C O three bond length, तो ये बॉन्ड लेंथ का जो क्रम है वो राइट है आपका, अर्थात बी वाई हमारा भी सही कहलाएगा।
ठीक। तो हमारा यहाँ पर सही है, ये भी सही है, ये भी। अब देखिए डाइपोल मोमेंट क्या है, तो डाइपोल मोमेंट देखिए आप B C L two N F three N H three, देखो सबसे अधिक एन एच थ्री में ही डाइपोल मोमेंट होता है, द्विध्रुव, एन एच थ्री में उससे भी कम होता है और बी एफ थ्री में कम होता है, तो ये भी ठीक है। अर्थ है एक बी एंड सी ये तीनों राइट हैं, लेकिन हमें चाहिए इनकरेक्ट, तो अर्थात तीनों गलत है, सही है। अब हम लास्ट वाले में देख लीजिए H two S N H three S I H four B F three bond angle, बंध कोण क्या होगा इनमें, डी वाले में, तो ये राइट है कि नहीं है, तो ये तिरपन का डी इसका राइट आंसर होगा। कैसे देखिए, आपको बता दें जो बी एफ थ्री है इसमें बॉन्ड एंगल होगा वन ट्वेंटी डिग्री और इसमें होगा one zero nine two eight minute. थोड़ा देखिए इसका क्या होगा, इधर लिख रहा हूँ one zero nine degree twenty eight minute, ठीक है। और एन एच थ्री का जो है एंगल है वह है वन जीरो सेवन डिग्री और इसका है, इधर लिख रहा हूँ नाइन्टी टू पॉइंट थ्री डिग्री, ये ध्यान देना। तो बॉन्ड एंगल सबसे अधिक बी एफ थ्री का है, तो बी एफ थ्री पर ग्रेटर देन होना चाहिए, जबकि एच टू एस पर है, इसलिए यही इनकरेक्ट आपका आंसर है। बस समझ में समझ इतना ध्यान देना आप। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम बात करें अच्छे से। आइए, ये आ गया बफर सॉल्यूशन का numericals. A weak acid of dissociation content नहीं कांस्टेंट दिया है, ठीक है, डिसोसिएशन कांस्टेंट, इसका मतलब क्या है आप जानते होंगे, इसका मतलब है दिया गया है, एक मिनट सॉरी मार्कर ले लें, डिसोसिएशन कांस्टेंट, डिसोसिएशन कांस्टेंट मतलब P K A equal to ten की पावर माइनस के फाइव, इसका मतलब ये हुआ is being titrated with aqueous N O S solution the P H of at the point of one third, one third का मतलब one by three, neutralise, neutralisation of the acid will be, इसका क्या है five minus log ten log two आना है आंसर का। कैसे, चलो देखते हैं, इसको हल्का भी कर सकते हैं आप, मैं थोड़ा सा और देख लूँ। देखिए फॉर्मूला क्या होता है बफर सॉल्यूशन के लिए, देखो यहाँ का देख रहे हैं एन ओ एच देखा आपने, एन ओ एच से क्या पता चला आपको, ये आपका बेसिक बफर है। एन ओ एच से क्या पता चला आपका, ये बेसिक बफर है। जगह कम है थोड़ा, मैं उस हिसाब का देख रहा हूँ आपका। देखिए एक मिनट, थोड़ी जगह बना लूँ मैं, जगह ज़्यादा नहीं बन पाएगी सर, तो पेज नहीं लिया करेंगे नेक्स्ट टाइम से। क्या होता है पी एच equal to P K A plus अरे sorry log salt by acid, ठीक है। तो टेन की पावर माइनस पी एच अर्थात यहाँ रख देंगे आप फाइव प्लस और लॉग जाके तो रखेंगे वन बाई थर्ड का मतलब एक बटे तीन इंटू टू बाई थ्री, बहुत अरे सॉरी थ्री बाई टू, ये न्यूट्रलाइजेशन की बात होती है साथ में ना, इसलिए हो जाता। तो जब इसको हल करेंगे आप तो इसका आपका आंसर ये आएगा, ठीक है। आप करने का प्रयास करें, फिर देखते हैं हम आपको। आ, क्या बात है, नाइस क्वेश्चन। देखिए फिफ्टी फाइव नंबर पे आइए आप। For one of the element various successive ionization enthalpies in kilojoule per mole are given below. जी आपके सक्सेसिव आयनाइजेशन एंथैल्पी दी गई है और उनमें से कौन सी सक्सेस और दी जितनी एनर्जी दी गई है उनमें से कौन सी सक्सेसिव आयनाइजेशन एंथैल्पी है। देखिए फर्स्ट की है, सेकंड की, थर्ड की, फोर्थ की, फिफ्थ की है, समझ रहे? इनमें से success successive ionization enthalpies five elements की दी गई हैं, इनमें से किसकी सक्सेसिव एंथैल्पीज है, ये जानकारी आपसे पूछा गया है। तो ये ध्यान देना, यहाँ पर सक्सेसिव एंथैल्पी इसकी आपकी होगी, सॉरी एक मिनट, एल्यूमिनियम की सक्सेस एंथैल्पी दी गई है, समझ लीजिए आप, ठीक है। इसके बाद चलते हैं आगे क्वेश्चन पर। हाँ, आई पी सी नेम तो सबको बन जाता है। क्या होगा, यहाँ लगा C H three C H two का whole four C H C H three, ये आपका दिख रहे हैं। इसका मतलब पता जान रहे हैं आप कि सी एच टू का होल फोर है, इसका मतलब जैसे आपका लिखा है C H three single one और सी एच टू होल फोर का मतलब समझ रहे हैं ना, C H two C H two C H two C H two, ऐसा लगा हुआ है आपका। देखिए दोबारा करते हैं आप अच्छे से। मैं देखिए जैसे ये लिखा सी एच थ्री सिंगल और लिखा सी एच टू, तो इसका मतलब सी एच टू कितने हैं, फोर है आपका, C H two C H two C H two इस प्रकार। और इधर single bond C H three, इधर सी इधर का इधर इसी प्रकार इधर है। तो हमें कार्बन की काउंटिंग करना प्रारंभ करना है।
देखिए कैसे करेंगे अपन, तो जितना ज़्यादा हो, जैसे C H two whole twice इधर, ये का मतलब है सी एच इधर सी एच थ्री से साथ लगे हुए हैं ये, मतलब एक सी एच टू ये है और साथ में एक सी एच टू और लगा है, तो देखिए वन और ये हमारा टू हो जाएगा, ये सपोज थ्री हो जाएगा, ये फोर हो जाएगा, ये फाइव हो जाएगा, ये सॉरी जगह की समस्या होने से समस्या समस्या है, चलिए कोई दिक्कत नहीं, देखते हैं। ये हमारा वन हो जाएगा और हमारा क्या हो जाएगा ये टू, और इसमें दो लगे हैं तो टू थ्री भी हो जाएगा, ये आ जाएगा हमारा फोर, ठीक, ये हमारा होगा फाइव। इस प्रकार यहाँ गए देखो टेन नंबर तक आपके कार्बन पहुँच जाएंगे, ठीक है। मतलब पहला तो कार्बन ही होगा वन और दो ठीक कार्बन लगेगा तो टू और थ्री साथ में हो जाएंगे। यहाँ पर ये फोर नंबर पर आएगा, ये फाइव नंबर पर आएगा और यहाँ पर गिनती चलेंगे तो टेन कार्बन हो जाएंगे, ठीक है। अब देखिए फोर नंबर पर ए छूटा है तो फोर क्या हो जाएगा मैथिल, ए, फोर एथिल, और क्या हो जाएगा फोर एथिल और four comma five di methyl, जो four ethyl four comma five di methyl, तो ये लिख रहा है आपका फोर फाइव डाई मेथिल और डेकेन, आपका बी नंबर का राइट आंसर होगा, ठीक है। ये ध्यान देना आप इसका। फिफ्टी सिक्स के बाद आइए आप इधर पर आइए, देखिए इसको देखिए आप फिफ्टी सेवन नंबर पर, फिफ्टी सेवन नंबर पर हम देखा है तो which of the following increasing order is not correct, इधर ध्यान देना, is not correct as maintain maintained in the property with it. जैसे S C L O four, S C L O two, S C L O, S C L O two, S C L O three, S C L O four, thermal stability, इसका मतलब राइट आंसर है आपका। और ऑक्सीडाइजेशन पावर, इसका भी राइट आंसर है। Reducing nature, fluorine chlorine bromine, ये भी राइट आंसर है। ये आपका रॉन्ग है, इसका रॉन्ग है तो इसका मतलब तीनों गलत होंगे, ऑप्शन के अकॉर्डिंग ये सही होगा एस सी एल ओ फोर, ठीक है। आइए यहाँ देखिए, देख रहा इसको राइट देखना है। Which of the following pairs of isomer is not correctly matched with its type of isomer, isomerism, मतलब कौन सा आइसोमेरिज्म यहाँ पर राइट है और रॉन्ग है। तो देखो C O N H three का होल से और C R C N six, देखो इसका लिगेंड यहाँ गया और इसका लिगेंड यहाँ आया है, इसका मतलब है यह कोऑर्डिनेशन आइसोमेरिज्म, इसका मतलब ये राइट है और हमें चाहिए रॉन्ग, ठीक। आगे चलें, C O N H three whole five N O two C L two, तो देखो सी एल टू अंदर जा रहा है और एन ओ टू यहाँ देखो क्या हो रहा है, देखो थोड़ा सा लीजिए, एन ओ कोई अंदर नहीं जा रहा है, देखना यहाँ पर लिगेंड चेंज हो रहा है, इसका मतलब उपसेशन समाप्त है, अर्थात ये राइट है, इसलिए हमारी साइड होगा। यहाँ पर एन ओ टू से क्या होगा, ओ एन ओ, अर्थात लिंकेज समाप्त है, तो लिंकेज राइट है, ये भी राइट है, ये भी राइट है। और लास्ट की देखिए P T N H B R, और देखो सी एल अंदर जा रहा है और बी आर बाहर है, इसका मतलब आयनाइजेशन आइसोमर्स में ए भी राइट आंसर है, केवल यही राइट नहीं है सी, राइट यही नहीं है, तो यही हमारा सही होगा, बाकी ये सब के सब गलत होंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हाइड्रेट समाप्त है, क्योंकि जल का मॉलिक्यूल्स अंदर आ रहा है बाहर जा रहा है, इसका मतलब है हाइड्रेट समाप्त नहीं और जी बता रहे हैं कोड़े समाप्त है, गलत है, जबकि यही हाइड्रेट समाप्त है, यही राइट आंसर होगा ऑब्जेक्ट विकल्प के अकॉर्डिंग। ठीक है, देखिए बच्चों मैं अभी इन्हीं जितने क्वेश्चनों को लेता हूँ, कहो तो इसको उनसठ में ले रहा हूँ, साठ में ले रहा हूँ, क्योंकि मैं नेक्स्ट टाइम से पेज ऐड करके लाऊंगा तो जैसे क्वेश्चन को राइट तरीके से समझाने का प्रयास करूँगा। ठीक है, क्योंकि इसमें समझा नहीं पाता हूँ, केवल मैं क्वेश्चन आपको दे पाता हूँ। ठीक, यहाँ लिखा है आर सी ओ आर, मतलब इसका मतलब कीटोन ग्रुप है, Obtain in one step by, अगर इनका इनके अकॉर्डिंग अगर एक स्टेप में अगर देखा जाए तो क्या हो सकता है, हाइड्रोलिसिस से एस्टर बन सकता है इनसे। वो कहते हैं यदि कीटोन का ओनली एक स्टेप में करें तो हाइड्रोलिसिस कराएंगे तो एस्टर बनेगा नहीं भैया, कभी नहीं बनेगा। ऑक्सीडाइजेशन कराएंगे तो प्राइमरी नहीं, ऑक्सीडेशन से द्वितीय बन सकता है लेकिन प्राइमरी बन सकता है, जबकि दिया है आपका ऑक्सीडाइजेशन ऑफ सेकेंडरी अल्कोहल, इसका मतलब यही राइट आंसर होगा। ये बात है ना, अर्थात ऑक्सीडाइजेशन से अगर कीटोन का ऑक्सीडाइजेशन करते हैं तो द्वितीय अल्कोहल बनेगा, प्राइमरी नहीं बनता है आपका। ये बात है ना। आगे एक और देख लो क्वेश्चन, फिर से टेन आपके क्वेश्चन हो जाएगा, नेक्स्ट टाइम देखेंगे इसे। Which of the following gives amine on heating with amide, मतलब यदि किन के साथ एमीन को, किन के साथ एमीन को हीट किया जाए, मतलब गिवन एमीन, हाँ नहीं एमीन को गर्म नहीं करना, सॉरी, गिव्स एमीन मतलब एमीन देगा कब, जब एमाइड को गर्म किया जाए। किसके साथ गर्म किया जाए एमाइड को, एमाइड मतलब single bond C O N H two group, इसको किसके साथ गर्म किया जाए कि जी हमें एमीन दे दे ओनली, मतलब एन एच टू ग्रुप दे दे। तो एन एच टू कैसे देगा, जब हम ब्रोमीन और जलीय के ओ एच के साथ एक्वस फॉर्म में कराएं, इसके साथ नहीं, अर्थात ये राइट आंसर होगा हमारा। ठीक बच्चों, मैंने आपको पहले भी कहा है, मैं नेक्स्ट टाइम पर ट्राई करूंगा कि आपको अच्छे से अच्छा कंटेंट देने का प्रयास करूंगा। ठीक है, मिलते हैं, बस थोड़ा सब्र रखें और हौसला बनाए रखें, मिलते हैं आपसे।